नमस्कार आप देख रहे हैं काल चक्र मैं आपके साथ पूछा राठोश शर्मा और मेरे साथ हैं प्रश्न कुनले विशेश शग्यर पंडित सुरेश पांडेजी पंडेजी आपका बहुत-बहुत स्वागत धन्यवाद नाखून बताएंगे आपकी सेहत का हाद नाखून बताएंगे आपकी सफलता का रास नाखून बताएंगे आपके भविश्य की बाद आज ही अपने नाखूनों पर करेगोर और जाने अपना कल, आज और कर काल चक्र में जिहां यही नाखून ना केवल आपके हाथों की सुन्दर्ता को बढ़ाते हैं बलकि यह आपकी परस्नालिटी और भविश्य के बारे में भी बहुत कुछ बताते हैं यह आने वाले समय में होने वाली घटनाओं का भी संकेत देते हैं इसलिए नाखूनों की बनावट को देखकर यह जाना जा सकता है कि भविश्य में कौन से बिमारी हमें प्रभावित कर सकती है हमारी किसमत कब किस और बड़ी करवट ले सकती है और कौन से हैं वो राज जो हमें नाखून देकर पता चल सकते हैं यहीं आज कालचक्र में पंडिजी आपको बताने वाले हैं इसके अलावा अगर आप हमसे कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप हमें फोन कर सकते हैं हमारा नमबर नोट कीजिए 010-66524-1 तो चलिए आज के दिल्चस्प चर्चा को हम शुरू करते हैं क्योंकि आज हम बात कर रहे हैं नाखूनों की कैसे नाखूनों से आपकी किसमत जुड़ी हुई है कौन से राज नाखूनों के आकार को दे कर पता किये जा सकते हैं आज इसी बारे में हम चर्चा कर रहे हैं तो सबसे पहले आईए पंडिजी से जान लेते हैं कि नाखूनों की बनावट से आखिर कैसे पता चलता है इंसान के व्यक्तित्व और उसकी सेहत के बारे में चलिए पंडी जी बताईए नाकून कैसे हमारे चरित्र हमारे व्यक्तित्व के बारे में बता सकते हैं देखो ऐसा है पुजा, हमारे हाँ सामुद्रिक सास्त स्वामी कार्टिके ने लिखा जो सिवजी के पुत्र के, जिससे मनुष्य के सुभा सुभ का पूरा पूरा अनुमान लगाया जा सकता था, इससे देवताओं में बहुत खलबली हुई, कि जब मनुष्य अपने सारे इस बात पर देवताओं में जो मंत्रना हुई उसके परणाम सुरूफ स्वामी कार्टिके ने अपने उस सास्तर को समुद्र में विसर्जित कर दिया, और समुद्र से कुछ प्रतियां प्राप्त करके उस समय के रिसी मुनियों ने, जो एक रचना की सामुद्रिक सास्तर की वही आज हमें समुद्रिक सास्तर के रूप में मिलता है। समुद्रिक सास्तर उसका नाम इस ले पड़ा कि उन कागजों को समुद्र से संग्रहित किया गया था। पयर के अंगुलियों की रचना इन सब चीजों पर एक बिष्त्रित बिवेचन प्रस्तुत किया गया है। समझ रही हो। और उसमें ये सामुद्रिक सास्तर को पढ़ करके किसी व्यक्ति को देख करके आप ये अनुमान लगा सकते हैं। ये व्यक्ति भाग्यसाली है कि दुर्भाग्यसाली है। ये व्यक्ति बुद्धिमान है कि निर्बुध्धी है। ये व्यक्ति दयालू है कि हत्यारा है। ये केवल आप देख करके पता कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए, किसी के हाथ का अंगूठा अगर ये ऐसे दबाने के बाद एकदम पीछे की तरफ यू के आकार में मुड़ जाए, तो वो व्यक्ति बहुत इमोशनल और दयालू होगा, वो कभी चीटी को भी नहीं मार सकता है, लेकिन जिसका ये अंगूठा जरास पीछे की तरफ ना मूड़े, वो बहुत मस्तिस्क प्रधान व्यक्ति होगा, वो किसी इमोशन में कभी नहीं आएगा, और जिसका ये अंगूठे का जो तीसरा पूरुवा है, उपर वाला हिसा, ये अगर बहुत छोटा सा चिपित हो, तो ऐसा व्यक्ति हत्यारा होता है, ऐसा व्यक्ति बहुत बड़ा अपराधी होता है, तो कहने का मतलब ये है कि सामुद्रिक सास्तर से जीवन के हर गंभीर रहस्यों से परदा उठाया जा सकता है, उसी का एक पार्ट है नाखून, जिस पर आज हम चर्चा करने वाले हैं, तो कहने का मतलब ये है कि नाखून क की बनावड जो होती है, बृत्ताकार भी होती है, आयताकार भी होती है, बर्तुलाकार भी होती है, तो जिन लोगों के नाखून लंबे होते हैं, ऐसे लोगों का सुभाव कैसा होता है, साथ ही लंबे नाखून वाले लोगों को किन बिमारियों का सामना करना पढ़ सकता है देखे, एक तो होता है मध्यम नाखून, अब एक होता है कुछ आखों में चुभने वाला ज्यादा लंबा नाखून तो इसके बारे में जरा हम जानते हैं जिन लोगों के नाखून थोड़ा ज्यादा लंबे होते हैं आईसे लोग सौं में सुभाव के व्यक्ति होते हैं, आईसे लोग बहुत भावक होते हैं और करपना सील होते हैं आईसे लोगों को हमने संगीत करते हुए, सेरो सायरी करते हुए, गीत लिखते हुए, कहानिया लिखते हुए और इमोशन में बहते हुए देखा है इन लोगों को आसपास की चीज़ें बहुत जल्दी प्रभावित करती है जिस वज़े से लोग इन्हें आसानी से धोखा भी दे देते हैं इन लोगों के विचार बहुत अलग होते हैं और इन लोगों के विचार दूसरों के सांथ बहुत कम मिलते हैं लेकिन नाखून अगर ज़रुत से ज़्यादा लंबे हो जाएं और पतले हो जाएं लंबाई होना ठीक है लेकिन उस इसाब से चवडाई भी हो लेकिन अगर चवडाई पतली हो और लंबाई अधिक हो तो आप समझ लीजिएगा कि इस आदमी को लंग्स की बिमारी है फेफ़डों की बिमारी है और अगर नहीं है तो फेफ़डों की बिमारी होगी नाखून अगर बढ़कर उंगली की वो जुका हो मतलब आगे की तरब जुका हो तो समझे कि आपको चाती और फेफ़डे से जुड़ी बीमारी हो सकती है जिन लोगों के नाखून लंबे और बाहर की ओर उभरे हुए होते हैं मतलब पीछे की तरफ उभरे हुए होते हैं ऐसे लोगों को किदनी से जुड़ी बीमारी हो सकती है ऐसे लोगों की किड्नी प्रभावित हो सकती है कम उमर में ही ऐसे लोगों की क्रिट्नाइन बढ़ने लगती है ऐसे लोगों के सरीर में बिटामिन A और प्रोटीन दोनों की कमी रहती है तो इसलिए अच्छे ना खून तो उसे माने जाते हैं जो ना बहुत लंबे हो ना बहुत छोटे हो जो मध्यम आकार के हो जिनकी लंबाई और चवडाई में समान उपात हो वो ना खून अच्छे और स्रिष्ट बेक्तियों के माने जाते हैं जैमाबिन दिवासनी तो आज बहुत मेत्वपूर्ण हम चर्चा कर रहे हैं नाखूनों को लेकर आगे इसके बारे में और भी चर्चा करेंगे फिलहाले कॉलर हमारे साथ जुड़ गई हैं कमल है भीलवारा राजस्तान से कमल जी सवाल पूछे रहे हैं सुखी रहे हैं को दुम lazy कि बताए हूं तुमने अपने को इंजीनियरिंग की पधाई कराई चाहिए इसेंजीनियरिंग की पढाई करानी चाहिए अभी तो जी तेरा साल का है इंजीनियरिंग की पढ़ाई बहुत अच्छा जीवन में अपने करेगा और इसका फ्यूचर भी अच्छा होगा तकनिकी दिमाग है इसका इसका टेकनिकल पढ़ाई में ज्यादा मन लगेगा तुमने अपने बड़े भाई के बेटी के बारे में जो प्रसने पूछा है उसका स्वामी सूर्य है और उससे स अप्तम भाव में सनी का घर है सनी और सूरी की इस्थिती समय जो बन रही है सदाश्टक योग की बन रही है अभी इसके बिवाह में भी बिलंब बना हुआ है और सरकारी नवकरी का भी योग जल्दी दिखाई नहीं दे रहा है जै माबिल दिवासनी इस पीच एक और काल शक्र दर्शक हमार साथ जुड़ गए हैं गुरुगराम से हैं चरन सिंग छे सवाल पूछिए चरन सिंग जी नमस्कार गुरुजी नमस्कार जोर से बोलिये मैं अपने बेटी के बारे में पूछन चाहता हूँ नावन शाक्षी जी चरन सिंग जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके पुत्री के भाव का स्वामी चंद्रमा उससे दसम भाव का स्वामी मंगल चंद्रमंगल की परसपर सब्तम इस्थिती है बेटी का अभी करियर में बहुत श्ट्रगल चल रहा है अभी ठीक से इसका कोई काम सेट नहीं हो पा रहा है लेकिन मुझे विश्वास है कि आगामी दिसंबर तक इसका करियर काफी हद तक सेट हो जाएगा जहां तक विवाह का प्रस्ण है तो सूर्य और सनी दोनों ग्रहों की इस्तिती सरदाष्टक योग की है और अगर देखा जाए तो चंद्र सनी को देखा जाए तो भी छट्वा और आठ्वा संबंध बनता है विवाह में आपको ज़्यादा प्रयास करने पड़ेंगे और विवाह के लिए थोड़ा सा भी इंतजार करना पड़ेगा जहां तक मेरा अनुमान है कि जनवरी दोहजार पचीज के आज पास तक इसका विवाह होने की संभावना बन्य हुई है जै माबिन दिवासनी चलिए अब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं क्योंकि आज हम बात करें हैं नाखूनों को लेकर तो अगर आपके नाखून छोटे हैं और चोड़े हैं तो ऐसे नाखून वाले लोगों की सेहत और किसमत कैसी रहती है चलिए अब इस बारे में पंडेजी से जानते हैं जिन लोगों के नाखून छोटे होते हैं लेकिन नाखून की चोड़ाई बहुत होती है ऐसे लोगों के गले में सूजन की तकलीफ का सामना करना पड़ता है और ऐसे लोग थाइराइट के पेसेंट भी होते हैं ऐसे लोगों को स्वास से जूड़ी बिमारी भी होती है बोल आवाज का तूटना, आवाज का साफना आना, ऐसी भी समस्याएं होती हैं, जिन लोगों के नाखून छोटे होते हैं, लेकिन उनका आकार वरगाकार होता है, मतलब गोलाई लिये हुए होते हैं, ऐसे लोगों को दिल की बिमारी हो सकती है, ऐसे लोगों को हिर्दय से संबंध अगर नाखून छोटे और चौड़े हैं और उंगली से बिलकुल चिपके हुए हैं बाहर की तरफ नहीं निकल रहे हैं तो ऐसे लोग बड़े परिश्रमी और बड़े महनती होते हैं लेकिन बड़ी महनत और बड़े परिश्रम के बाद भी जीवन में भागे इनका बहुत सा नहीं देता है जैमा बिंदिबासनी चले इस बीच एक और काल चक्र दर्शक मान सा जुड़ गई है मन्जू है छपरा से मन्जू जी सवाल पूछिए पर नाम पंदी जी हां सदा सुखी रहो मन्जू पंदी जी मैं ननी सब पचासी से मतलब जहां खड़ी हूँ वही पर आज तक खड़ी हूँ मेरा जनम है उननी सब बहुत्तर साम को 4 बजिजे सावा 4 वजिए तक और साथ जून का जनम है मेरा manifest है कि पंदी जी मतलब पचेसी में मेरी मा मर गयी है उसके बाद से मतलब मैं तकलीद महीं मंजु जिसको जरूरत पड़ता है मेरा इस्तेमाल करता है उसके बाद हमें छोड़ देता है और मैं क्या अपने मुखे दो उत्तर दिशा का मेरा घर है कि हम अपना घर के आगे पीछे पंच मुखी हनुमान जी का तस्विर लगा सकती हूं और मेरा बेटा है जिसका जनम है उ 1996 रात को बारह वजे क्या मुझी जी के सरकारी नो प्रिलग सकती है मन्जु जी ऐसा है कि आपने जो प्रस्न किया है तो मैं आपको बताओं कि आपका दूतियेस और स्वप्तमेस जो है सनी और बुद्ध हैं इन दोनों का ब्रहस्पत्ति के सांथ इत्थसाल है आप भले कह रही हैं कि आप 85 से एक अही जगह पे खड़ी हैं लेकिन मुझे जो दिखाई दे रहा है इसके आधार पर मुझे आपका भवी से ठीक दिखाई दे रहा है ये तो परिवार है उपर नीचे परिस्तितियां होती रहती हैं लेकिन कुल मिला करके अगर देखा जाए तो आपका आने वाला समय मुझे अच्छा दिखाई दे रहा है आगे हरी इक्षा प्रभू जाने लेकिन जो मेरी जियोंतिस कह रही है उसके आधार पर आपका आने वाला समय हमें अच्छा दिखाई दे रहा है जहां तक आपने अपने बेटे के बारे में प्रस्न पूछा है तो उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा पंचम भाव का स्वामी आपके चंद्रमा से बुध है और उसके आजीविका भाव का स्वामी ब्रहस्पती है बुध हो ब्रहस्पती की सनेहा दृष्टी से इत्तसाल है लेकिन मंगल मडव योग कर रहा है बेटे को अच्छी नवकरी तो मिल जाएगी इसमें संदेह नहीं है लेकिन ये नहीं कहा जा सकता है दावे के सांथ कि सरकारी नवकरी ही मिलेगी हो सकता है सरकारी नवकरी ना मिले लेकिन प्राइवेट सेक्टर में भी ये अच्छा करेगा और अपने जिम्मेदारियों का निर्वाह करेगा जैमाबिन दिवासनि चले स्पीच एक और कार्चक्र दर्शक हमारे साथ जुड़ गये हैं जारकंट रांची से आपना सवाल पूछी और सबसे पहले नाम बताईए जुमा नाम है मेरा क्या नाम है जुमा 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 हाँ अच्छा दो पतना है पॉन्डी जी दो दो पूछन है पूछे कोटी कोटी पोनाम पहले आपको आपको हमको आसिदर दीजिए सवाग सवागा रहने का सुखी रहे हैं आपन्डी जी मेरा हस्में के बारे में पूछ रहे हैं जे फिप्टी और उनका जन्मा उमार है और नाम है नंदलाल उनका काम नहीं बनता है छे माइना पाट माइना होता है बेट जता है आपसे किस्टी बहुत ही खाराफ हो जता है और हमरा बेटा के लिए उनीस निरानबर फोर नाइव फोर नाइव इनीस निरानबर जानमा सोनी बार और नम नाम है और उनका भविस्त बारे आज तुन सरकार नकरी होगा कि नहीं उसका भविस्त का उजल होगा देखे आपके पति के बारे में तो ये बता दूँ कि अब उनकी उमर हो गई 63 साल की और 63 साल की उमर रिटार्मेंट की होती है और 63 साथ की उमर में अगर आप सोचें कि वो नए करियर की सुरुआत करके और कुछ बड़ा तीर चला दें तो ये बात तो अब काफी कठिन लग रहा है आपके पति भाव का स्वामी बुद्ध है जो मंगल और सुक्र के साथ सनी की दृष्टी में है अब आपके पति का काम ऐसे ही थोड़ा सा उपर नीचे चलेगा कोई बहुत चमतकार की उमीद नहीं की जा सकती है जहां तक आपने अपने बेटे के बारे में प् लेकिन आपको चाहिए कि आप सुक्रवार के दिन बैभो लक्ष्मी का ब्रत करें और कम से कम 11 या 16 सुक्रवार बैभो लक्ष्मी का ब्रत करें बैभो लक्ष्मी ब्रत कता की किताब पढ़ें और जिस तरह से उसमें पूजा करने का बिधान लिखा गया है उसी तरह से आप वैभौ लक्ष्मी का ब्रत करें, पूरे दिन ब्रत करें सुक्रवार को, साम को 4-5 बजे एक ठाली में स्रीयन्तर रख करके, लक्ष्मी का चितर लगा करके, और उनकी बिढ़वत पूजा करें. और 16 सुख करवार होने के बाद साथ सुहागन इस्त्रियों को भोजन कराके उन्हें सिंगार की समगरी दें इससे आपके घर का दरिद्र मिटेगा और आपके घर में समपन्नता आएगी जैमा बिंदिवासनी चलिए अब नाखूनों को लेकर हम चर्चा आगे बढ़ा रहे हैं और बात करने वाले हैं उन लोगों की जिनके नाखून तिकोने आकार के होते हैं ऐसे लोगों का स्वभाव कैसा होता है साथ ही ऐसे लोगों को आने वाले कल में आखे कौन से बिमारी सता सकती है चले जानते हैं पर जी बताइए तिकोने आकार वाले नाखूनों के लिए क्या कहिंए इस तरह के नाखून के लोग बहुत कम पाये जाते हैं, ऐसे लोगों का नाखून नीचे से बहुत पतला सुरू होता है, और उपर जा करके उसकी चवडाई हो जाती है, जैसे त्रिकोन होता है, उसी तरह से त्रिकोन के आकार का ऐसे लोगों का नाखून होता है, ये नाखू इनके काम में creativity दिखती है, ये लोग छोटी-छोटी बातों पर भी ध्यान देते हैं, जिन्हें अक्सर लोग अंदेखा कर जाते हैं, ये लोग कभी भी गलत नहीं देख सकते हैं और नहीं गलत बात बरदास्त करते हैं, ऐसे लोग सभी काम अपने धंग से करते हैं, इन लोग का काम करने की वज़े से इनको मानसिक परिसानियों का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन त्रिकोंड के आकार करना खून, व्यक्ति के व्यक्तित तुम्हें चारचांद लगाता है, जैमा बिंदिवासनी, चले इस बीच मानसाथ काल्चक्र दर्शक चूड़ गई हैं, वि उसना चाती हूं, वो दोहजार इकित में विदेश में गया था, एमबीए करने के लिए, पंडी जी उसकी एमबीए तो हो चुकी है, और एमबीए हुए भी उसको आट महीने हो गए हैं, उसकी अभी तक एमबीए से रिलेटेड नोकरी नहीं लगी, अभी वो कहीं ओवर ट पुत्र भाव का सुवामी बूध है, उसे सप्तम और दुति भाव के सुवामी सुक्र और बिहस्पती हैं, सुक्र और बिहस्पती का पंचम नोमित्थ साल इस बात का संकेत कर रहा है, कि 30 अक्टूबर 2023 के बाद और दिसंबर 2023 के अंदर तुम्हारे बेटे को योग्यता के अनुसार नवकरी मिल जाएगी और उसका भवी से ठीक सुरू हो जाएगा अभी 30 अक्टूबर तक श्ट्रगल है 30 अक्टूबर के बाद नवंबर और दिसंबर के महीने में इसको निश्चित रूप से बहुत अच्छा चांस मिलने वाला है जो इसके भवी से के लिए को शेकर लेन इसका सान्थ दे इसके लिए आप ब्रिहस्पतिवार के दिन केले के पेंड में जल एवम हल्दी डालें और भीगी हुई चने की डाल और गूर केले के पेंड के नीचे रखें उसका प्रसाथ चरहां और बाद में उस प्रसाद को किसी गाय को खिला दें 16 ब्रिहस्पति वार ये उपाय करिए देखिए बेटे का भागयोदय कैसे होता है जै मामिन देवास नी चलिए बात कर लेते हैं वरिश्चेक राशे की लेकिन इस बीच एक कॉलर भी हमार साथ जुड़ गए है अनीता है उज्जेन से पू पुलषुना और मेरी मम्मी के बारे मैं गायि मेरी लड़की है उसका जणम है 2004 का ओच शे अक्टुमबर राति का 9-10 का क्या जानना चाहती हूं ऑर मेरे लड़के का जनम है दो हजार शाट छे दिसमबर दो चालिस का जनम है रातरी का वह बैच्चा जिद्धी है मेरा लड़की और लड़के का भवश्य कैसरेगा वह तीसरा मेरी मम्मी की तवे ठीक नीए तीन साल से उनको दिमागी तकलीव है देखो ऐसा है जहां तक तुम्हारे बेटे के भविसे का प्रस्न है तो उसके बारे में तो मैं अनिता यही कहना चाहूंगा कि मंगल और सूरी दोनों की स्थिती दुटी द्वादस है बेटे को काफी स्ट्रगल करना पड़ेगा अपने करियर में सफलता पाने के लिए के प्रस्न है सेहत का तो केतू आपके मम्मी के चतुर्थ भाव में बैठे हुए हैं जो नस संबंधी और दिमाग से संबंधित बीमारी देते हैं और इनको मतलब की एक प्रकार का एलजाइमर जिसको करते हैं भूलने की बीमारी और नसों की बीमारी ये सब चीजे हो रही है आप अपने मम्मी से साथ तरह के अनाजे के किलो और एक कंबल किसी भिखारी को सनिवार के दिन दान करवाईए उससे आपके मम्मी को कुछ राहत मिलेगी जै माबिन दिवासनी आएए क्योंकि आज हम चर्चा कर रहे हैं नाखुनों को लेकर तो इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए अब पंडिजी से जानते हैं कि जिन लोगों के चोकोर नाखुन होते हैं अब ऐसे लोग किस नेचर के होते हैं और इन्हें आने वाले भविश्य में किन बिमारियों का सामना करना पड़ सकता है बताए पंडिजी चोकोर का मतलब हुआ वरगाकार नाखुन जिसकी लंबाई और चवडाई सेमो जिन लोगों के चोकोर नाखुन होते हैं ऐसे लोग बेहत गंभीर और कठोर होते हैं जो काम एक बार ठान लेते हैं उसे पूरा करके ही रहते हैं ये लोग साहसी और दिलेर होते हैं ज्यादा गंभीर ब्यक्तित होने की वज़ा से इनके दोस्त उमूलियों पर गिने हुए होते हैं ऐसे लोगों को आखों की समस्या जहलनी पड़ती है, जिस वज़े से छोटी उम्र में ही इनको चस्मा लग जाता है। चवकोर नाखून वाले लोगों की हड्यों की समस्या भी परिसानी का कारण बनती है। जो लोग अपने नाखून की सफाई पर ध्यान नहीं देते हैं, ऐसे ब्यक्ति बार बार बीमार पड़ते हैं, साथ ही घर में दरिद्रता का भी वास हो जाता है। इसलिए मैं अपने सभी दर्शकों से कहना चाहूँगा कि सब्ताह में एक दिन बुधवार, सुक्रवार या रविवार को आप सभी को अपने नाखून काटने चाहिए। नाखून कभी भी बढ़ा कर नहीं रखना चाहिए। और ये बात अलग है कि इसका अपवाद है लड़कियां कुछ नाखून रखती है फैंसन के लिए तो वो उसकी साफ सफाई भी करती हैं, उसकी देखभाल भी करती हैं। अगर आप भी देखभाल कर सकते हैं तो कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप उसकी गंदगी रोज नहीं साफ कर सकते हैं, उसकी देखभाल नहीं कर सकते हैं, तो नाखून को सपताह में एक बार जरूर काट देना चाहिए। और मंगलवार और सनिवार को कभी भूल करके भी नाखून ना काटें मंगलवार और सनिवार को नाखून काटने से नाना प्रकार की बिमारियां सरीर में जन्म ले लेती हैं जै माविन दिवासनी चले इस बीच मारे साथ काल शक्र दर्शक जड़ गए हैं सूरज हैं परिदबाद से, सूरज जी सवाल पूछे सरकारी नौकरी के बारे में पूछते हैं और बार बार मुझे ना जबाब देने में कितना बुरा लगता है जिसकी कोई हद नहीं, जिनका लड़का पढ़ने लिखने में भी ठीक नहीं है ऐसे लोग भी सरकारी नौकरी की बात करते हैं देखिए सूरज जी आपके पुत्र भाव का स्वामी बुध है और उससे आजीविका भाव का स्वामी ब्रहस्पती है और आपका बेटा अब 23 साल का हो गया है अब वो कोशिश भी करे, मेहनत भी करे, तब भी सरकारी नौकरी का योग नहीं बना हुआ है सरकारी नौकरी के लिए, अगर सरकारी नौकरी पहली बात तो अब बची नहीं है सारा प्राइवेटी करण हो रहा है दूसरी बात अब सरकारी नौकरी बची है तो ISIPS की बची है सेना और पुलिस की बची है, SSC की बची है इन नवकरियों के लिए बड़ी प्रतिभा चाहिए और उसके लिए बच्पन से बच्चों के अंदर वो अंकूर डालना पड़ता है और दूसरा बच्चा तो अभी आपका छोटा है 14 साल का है उसके बारे में कुछ कहार नहीं जा सकता है लेकिन आप जो बेरोजगार बैठे हुए हैं आप अगर चाहें आप संकल्प लें कि नहीं आज से मुझे कमाना है तो आप रोज सिव मंदिर जा करके जल दूद बेलपत्र सिव जी को चठा करके और वहीं बैठ करके 108 बार ओम नमा सिवाय करिए वहीं से आपके दिमाग में ये बात उत्पन होगी या वहीं कोई ब्यक्ति ऐसा मिलेगा जो आपको बताएगा कि आपको क्या करना चाहिए और किस चीज से आप अपने परिवार का भरण पोशन कर सकते हैं आप 40 दिन अगर लगा तार सिव मंदिर जाएंगे और सिव मंदिर जाके जल दूस वेल पत्र चठाएंगे तो वहीं भगवान सिव की क्रिपा से कोई ऐसा ब्यक्ति आपसे टकराएगा जो आपका मार्क दर्शन करेगा और आप अपने परिवार के भरण पोशन की इस्थिती में पूना आ जाएंगे जैमा बिंदिवास नी चले इस बीच एक और कार्चक्र दर्शक मार्सा चुड़ गई है सोनल है दिल्ली से सोनल जी सवाल पूछे नाम सोनल जी अगर आप तक आवास पहुंच रहे हैं तो सवाल पूछ सकते हैं पंदी जी नमस्कार हाँ नमस्कार मैं अपने पती के बारे में पूछने जाती हूँ पंदी जी उनकी जनमदारी के एक पाशनी सोनब्बे और रात को ग्यारा बर्के पंद्रा मिनिट का जनम है और दिन मंगलवास पंदी जी मेरे पती जी और थोटे उनके भाई हैं उन दोनों में दिल्पलती नी बन रही है और मतलब मारम मारी होती है और उन्होंने पूरा मकान कफ़्या जमा लिया है तो इस परिस्टिते में पंदी के हमें यहां रहना चाहिए अभी हम जार रह रहे हैं या हमें कहीं और भार निकल के रही जाना कहिए सोनल देखो वेटा ऐसा है कि आपने जो प्रस्न किया है आपके पतिभाव का स्वामी सूरे है उसे चतुर्थभाव का स्वामी मंगल है सूरे मंगल की दुटिय द्वादास हिस्तिति है स्वाद और विबाद के चक्कर में पढ़ने वाला कभी विकास नहीं कर पाता है तो इसलिए मैं कहूंगा कि विबाद जैसे भी समाप्त हो विबाद को समाप्त करके आगे बढ़ने की दिशा में प्रयास करना चाहिए ये इत पत्थर के घर हमें सकून नहीं दे सकते और महल में भी आदमी असान तरह सकता है। इसलिए मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि बिवाद जैसे भी समाप्त होने की प्रक्रिया हो उसे आपको अपनाना चाहिए और नित्य अपने पती से कहें कि वो हनुवान चालीशा और बजरंग बाण का पाठ किया करें। इससे कलह की इस्थिती, मारा मारी की इस्थिती बंद होगी, घर में सवहार्द का वातावरन निर्माण होगा। और मंगलवार को हनुवान मंदिर जा करके पांच लड़ू, बूदी के और तुलसी के पत्ते हनुवान जी को चढ़ाना चाहिए और हनुवान जी के मूर्ती के सामने बैठ करके कम से कम दस बार हनुवान चालीशा का मंगलवार को पाठ करना चाहिए। ये उपाए अगर सात मंगलवार कर देंगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि घर की कलह जो है वो समाप्त हो जाएगी जैमाबिन दिवासनी। तो नाखूनों की बनावट से आखिर कैसे आप अपने और दूसरों के परसनालिटी और सुभाव के बारे में जान सकते हैं साथ ही नाखून की बनावट आपकी सेहत के हर रास को खोल सकते हैं। इसमारियों का सामना करना पड़ सकता है। जानते हैं पंडिजी से पंडिजी बताएगे। गोल और अंडाकार नाखून। देखें जिन लोगों के नाखून, गोल या अंडाकार होते हैं। ऐसे लोग हर काम को अपने हिसाब से करते हैं। ऐसे लोग सामाजिक होते हैं और विवादों से दूर रहते हैं इनका हस्मुक सुभाव लोगों को आकर्सित करता है हर किसी व्यक्ति से बहुत जल्दी घुल मिल जाते हैं लेकिन इनकी लापरवाही की वज़ा से लोग इन पर भरोसा कम करते हैं इन लोगों को पेट और खून से जुड़ी बिमारी हो सकती है इसलिए इन लोगों को अपने खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए और एक बात जान लीजे किसी का भाग्योदय हुआ है कि नहीं ये आपको अगर जानना है या आपका भाग्योदय हुआ है कि नहीं या कितने परसेंट आपका भाग्योदय हुआ है ये अगर आपको जानना है तो आप अपना दाहिना हाथ महिलाएं अपना पाया हाथ अपने सामने करें और नाखूनों को देखें नाखून के निचले हिस् तो अर्धचंद्र बना हुआ होगा, आधा चांद बना हुआ होगा अउठे में तो आपके निश्ची तुरूप से आधा चांद बना हुआ होगा, ये मेरी गारंटी है लेकिन सेस उगुलियों में बना होगा कि नहीं, ये मैं नहीं कह सकता जितनी उगुलियों में चांद बना हो उतना 20% आपका भाग्योदय है जैसे अगर तीन उगुलियों में आधा चंद्रमा आपको दिखाई दे रहा है तो आपका भाग्योदय साथ ही प्रच्छत हुआ है और अगर पांचों उंगुलियों में आपके अर्धचंद्र बना हुआ है तो आपका भाग्योदय सौप्रचत हुआ है और यदि सिर्फ अंगुठे में आपका चांद बना हुआ है और सेस उंगुलियों में नहीं बना हुआ है तो इसका मतलब कि अभी आपका भाग्योदय नहीं हुआ है ये आर्धचंद्र जो है ये भागय को भी बताते हैं ये नाकून के निचले हिस्से में बने होते हैं इन्हें आप अगर ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भागयोदय हुआ है कि नहीं हुआ है जै माविन दिवासनी चले अब अपने इस सिग्मेंट के शिरुवात करते हुए पंडिजी से जल्दी से जानते हैं बारा राशी वालों को अपना गुडलग बढ़ाने के लिए हर रोज कौन से इत्रका इस्तेमाल करना चाहिए पंडिजी बताए गुडलग बढ़ाने के लिए कौन से इत्रका इस सुगंधी जो है, ये पुष्टी को बढ़ाती है, ऐसा हमारे वेद की रिचाएं कहती हैं, वेद के मंत्र कहते हैं। मेश रासी वाले मोंगरे की खुस्बू का इस्तेमाल करें, तो भागे चमग जाएगा। बिसभ रासी वाले चमेली का इस्तेमाल करें, तो किसमत में चारचांद लग जाएगी। मिठुन रासी वाले लेवेंडर का इत्र लगाएं, तो आत्मविस्वास बढ़ जाएगा। कर्क रासी के जातक केवडे या गुलाब के इत्र का प्रियोग करें तो मन सांत रहेगा सिंह रासी के जातक रात की रानी के इत्र का इस्तेमाल करें तो इनके निर्डे सही होंगे कन्या रासी के जातक बादाम की खुश्बू वाला इत्र लगाएं तो स्वस्थ रहेंगे तुला रासी के जातक चमेली के इत्र का प्रयोग करें तो निहसंदेह इनकी यात्रा सफल होगी ब्रिश्चिक रासी के जातक कनेर की खुजबू वाला इत्र लगाएं तो निश्चित रूप से इन्हें सारीरी कष्ट से मुक्ति मिलेगी धनू रासी के जातक हजारे या चंदन के इत्र का इस्तेमाल करें तो इन्हें सत्रू पीडा से निजात मिलेगी मकर रासी के जातक चंपा के फूल वाला इत्र लगाएं तो निश्चित रूप से इनको परिवार का कुटुम्ब का भरपूर सहयोग मिलेगा कुम रासी वाले गुलाब का इत्र इस्तेमाल करें तो इन्हें समाज में सम्मान मिलेगा और मीन रासी वाले कस्तूरी का इत्र लगाएं तो निश्चित रूप से इनका बुढ़ापा सुखमय व्यतीत होगा जै माबिन दिवासनी चले पंडिजी हमारे दर्शकों को इतनी महतोपूर्ण जानकारी देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया